Welcome to my channel EDWARD's WINGS and आज हम बात करेंगे JKPSC की तेज़ रफ्तार से जो कि केएएस के एग्ज़ाम में दिखाई जा रही है। पहले प्री का एग्ज़ाम जो है बिल्कुल ऑन टाइम हुआ गया, ऑल दो वेदर वार्निंग भी थी उस टाइम में, लेकिन फिर भी JKPSC ने पोस्टपोन नहीं किया एग्ज़ाम। एंड अब जो टेंटेटिव शेड्यूल डाला गया था first fortnight of Feb Feb का, उसको भी जो है काफ़ी स्ट्रिक्टली JKPSC के द्वारा फॉलो किया गया है। एंड रात को जो नोटिफिकेशन आता है उसमें JKPSC की तरफ से एक तो मेंस के लिए जो टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट है, यानी फिक्स एग्ज़ाम डेट, पहले तो फर्स्ट फोर्टनाइट कहा गया था, अब जो डेट जो है वो भी अनाउंस कर दी गई है, टेंटेटिव है ऑल्दो, लेकिन साथ ही साथ जो मेंस फॉर्म फिलिंग की डेट जो है, काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि मेंस के फॉर्म जो है कब लगना स्टार्ट होंगे, वो डेट भी जो है JKPSC की तरफ से अब आउट कर दी गई है। एंड काफ़ी कम वक्त जो है बच्चों को मिला है और सिर्फ यही नहीं, काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स हैं जो कि केएएस के एग्ज़ाम से पहले बच्चों के होने हैं। I think हर बच्चा जो है लगभग इस बार दो तीन एग्ज़ाम्स जो हैं केएएस के एग्ज़ाम को मिलाकर जो है वो देने वाला है आज से लेके अगले इन दो या ढाई महीनों में, तो काफ़ी मुश्किल रहने वाला है। तो ये भी हम देखेंगे कि आप बच्चों की स्ट्रेटजी जो है वो क्या रहनी चाहिए JKPSC के मेंस की तरफ, क्योंकि जेके असिस्टेंट JKPSC का असिस्टेंट रजिस्ट्रार का पेपर जो है अभी वो भी बारह दिसंबर को होना है और उसके बाद अगर आप देखो तो सिर्फ दो ही महीने जो है बच्चों के पास बच जाएंगे और उसके बीच में भी फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का पेपर जो है, जो कि बहुत ज़रूरी पेपर है, I think काफ़ी सारे बच्चे उसको भी अटैम्प्ट करेंगे, वो पेपर भी बीच में है, तो उसको अगर इंक्लूड कर दें तो ये दो महीने जो हैं ये और शॉर्ट हो जाते हैं। तो क्या स्ट्रेटजी हमारी रहनी चाहिए आज से लेकर, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले देखते हैं नोटिफिकेशन को। तो ये JKPSC की तरफ से मेंस का नोटिफिकेशन है। यहाँ पर आप सब्जेक्ट जो है इसका देख सकते हैं। तो Kashmir Jammu and Kashmir competitive combined competitive mains exam 21 के लिए नोटिफिकेशन है। रात को ही ये नोटिफिकेशन आया। आइए ज़रूरी चीज़ें जो इसमें देख लेते हैं। सबसे पहले तो मेंस के लिए आपको पता है जिन भी बच्चों का प्री क्वालिफाई हुआ है तो मेंस के लिए अब उनको बिल्कुल फ्रेश तरीके से जो है वो फॉर्म फिर से फिल करना है। एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन रहेगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की जो स्टार्टिंग तारीख है वो है आपकी तीस नवंबर। तो तीस नवंबर से आपको JKPSC की वेबसाइट के ऊपर एक लिंक मिल जाएगा जिसको आप क्लिक करेंगे एंड उसके बाद अपना रोल नंबर आपको डालना पड़ेगा एंड आपका जो भी बच्चे सिलेक्टेड हैं उनको आगे फर्दर जो है फॉर्म फिल करना पड़ेगा। ठीक है, आखिरी डेट आपकी रहेगी लगभग बीस दिसंबर, यानी बीस दिन का टाइम जो है बच्चों को दिया गया है। लगभग चवालीस सौ बच्चे हैं, तो जो जो भरना चाहता है इसके बीच में से तो वो बीस तारीख तक, बीस दिसंबर तक भर सकता है। तीस नवंबर से शुरू हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आपकी एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, ये एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक ही जो है, जैसा कि पहले नोटिफिकेशन में कहा गया था, एलिजिबिलिटी वहीं से डिसाइड होगी। ठीक है, कट ऑफ डेट जो है डॉक्यूमेंट्स की वो भी सेम रहेगी, बस आपको मेंस का एग्जाम अलग से भरना है। ठीक है, उसके बाद एडिट ऑप्शन आएगा, चलिए छोड़िए उसको। लेकिन मेन चीज़ जो ये है कि काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे कि कैंडिडेट्स जो कि फॉर्म भरेंगे, क्या उन्हें ऑनलाइन एप्लीकेशन जो उन्होंने भरी है उसकी हार्ड कॉपी और दूसरे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो क्या JKPSC के सेंटर में जाकर सबमिट करने हैं या नहीं, तो इसमें बिल्कुल क्लियरिटी कहा गया है। इसमें कहा गया कि कैंडिडेट्स को कोई भी डॉक्यूमेंट जो है, यानी कोई भी हार्ड कॉपी या डॉक्यूमेंट्स की कोई भी कॉपी जो है वो JKPSC के ऑफिस में देने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आपको सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और ओके, ठीक है। तब उसके वक्त ज़रूर ये चीज़ रखी गई है कि फॉर्म भरते टाइम जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उसको ज़रूर आपको अपलोड करना पड़ेगा, चाहे आपकी वो टेंथ की मार्कशीट हो, डेट ऑफ बर्थ की, आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री हो या कैरेक्टर सर्टिफिकेट, नीचे डॉक्यूमेंट सब बताए गए हैं जो आपको अपलोड करने हैं, वो भी मैं डिस्कस करूँगा। लेकिन आपको सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड करने पड़ेंगे, बाकी आपको ना ही कोई हार्ड कॉपी जमा करानी है JKPSC के ऑफिस में फॉर्म भरने के बाद, और ना ही कोई डॉक्यूमेंट जमा कराना है। जैसे कि प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर में आपको पता है डॉक्यूमेंट सबमिशन के लिए उनको बुलाया गया है या वहाँ पर उनको हार्ड कॉपी जो है सबमिट करवानी पड़ेगी। लेकिन JKPSC KAS के अगर केस में कहो, कोई भी डॉक्यूमेंट आपको या कोई भी हार्ड कॉपी जमा कराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बस जो बंदे इन सर्विस हैं उनको ज़रूर करवानी पड़ेगी, जो इन सर्विस कैंडिडेट्स हैं उनको हार्ड कॉपी जो है वो जमा करवानी पड़ेगी, वो नीचे लिखा गया है। ठीक है, अब मेंस की जो टेंटेटिव डेट रखी गई है टू सेशंस में, आपको पता है आजकल एक दिन में दो पेपर होते हैं, तो वो चौदह तारीख से रखी गई है। ऑल्दो टेंटेटिव है, फिक्स्ड नहीं है। एग्जैक्ट डेट जो है ये कहा गया है कि जो डेट शीट आएगी वो अलग से सेपरेटली जो है जब JKPSC एग्ज़ाम से जब भी एग्ज़ाम होना होगा उससे दो या तीन हफ्ते पहले वो डाल देगी। लेकिन टेंटेटिव डेट जो है चौदह फेब रखी गई है। ऑल्दो अगर मैं पर्सनली सोचूँ या सब बच्चे यही सोचते हैं कि फेब में जो है इन लाइन ये चौदह जो फरवरी रखी गई है ये इन लाइन विद यूपीएससी है, यानी यूपीएससी जैसे कंडक्ट करवा रही है तो उसके हिसाब से इन लाइन होना चाहते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पर वेदर कंडीशन जो है वो इतनी सूटेबल नहीं होती, आपको पता है फेब में कि आठ एग्ज़ाम्स जो हैं उनको लगातार कंडक्ट करवाया जा सके, तो शायद इसमें कुछ वेरिएशन आपको देखने को ज़रूर मिल सकती हैं, लेकिन अभी के हिसाब से तो आपको यही डेट मानकर चलनी है आपकी तैयारी के हिसाब से। ठीक है, जो इन सर्विस कैंडिडेट हैं वो प्लीज़ याद रखिएगा, इन सर्विस कैंडिडेट्स जो हैं उनको हार्ड कॉपी जो है वो ज़रूर जमा करवानी है। ठीक है, तो इन सर्विस कैंडिडेट कौन जिनकी एक जनवरी 2021 को मिनिमम दो साल हो चुके हैं सर्विसेज को, वो इन सर्विस के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बाकी आपकी जो है ये सब आपको पता ही है, पोस्टिंग कितनी थी ये भी पुरानी वाली ही डेट है। अगेन चौदह फेब जो है टेंटेटिव डेट रखी गई है। ओके, ये सारी पुरानी चीज़ें हैं। एज कितनी होनी चाहिए ये भी आपकी पुरानी वाली ही है। ठीक है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। उसके बाद ये है कि डॉक्यूमेंट्स आपको कौन से सबमिट करने हैं, तो जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने के ऑप्शन जो है वहाँ पर आ जाएंगे और ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको अच्छी तरीके से स्कैन करके जो है वो अपलोड करने पड़ेंगे। इसमें क्या क्या है आपका, एक तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, डेट ऑफ बर्थ के लिए आप टेंथ की मार्कशीट या टेंथ की डिप्लोमा जो है वो अपलोड कर सकते हैं। देन आपको वो बैचलर डिग्री का या तो सर्टिफिकेट है, डिग्री सर्टिफिकेट वो भी कर सकते हैं, नहीं तो आप फाइनल ईयर की जो मार्कशीट है वो डाल सकते हैं। उसमें कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको डालना है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट कौन सा डालना है, तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट में अगर आप पढ़ रहे हैं तो जो भी स्कूल आपने लास्ट लीव किया है एंड जिस डिग्री में आप कर रहे हैं तो उससे पहले जो आपने जो भी इंस्टीट्यूट लीव किया होगा वहाँ से आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिला होगा, तो आप वो अपलोड कर सकते हैं। इन केस अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपको अपने डिपार्टमेंट के हेड से, कंट्रोलिंग ऑफिसर से उसके सील के अंदर कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाना है। और अगर कुछ भी नहीं है तो आप अपनी स्टेट के किसी भी गैजेटेड ऑफिसर से कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हैं। और अगर गैजेटेड सर्टिफिकेट, गैजेटेड ऑफिसर भी कोई नहीं है तो सिंपल आप पुलिस से, पुलिस स्टेशन का कैरेक्टर सर्टिफिकेट वो भी ला सकते हैं, क्योंकि जो पुलिस स्टेशन का कैरेक्टर सर्टिफिकेट रहता है उसके ऊपर डी वाई एस पी की सील रहती है and D Y S P is a K S officer, वो भी गैजेटेड रहता है, ठीक है। तो कोई भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट इनमें से आप लगा। उसके बाद नेक्स्ट आपको अगर आप कैटेगरी हैं, आप कैटेगरी होल्डर हैं, आपके पास कोई रिजर्व रिजर्व कैटेगरी है और आपने उसमें अप्लाई किया तो category certificate, P double Ds के लिए आपको physically handicap certificate and in service जो होंगे उनको इन सर्विस के लिए जो है वो अपने हेड ऑफ द डिपार्टमेंट से सील लगवानी लगवा कर वो भी हार्ड कॉपी जमा करवानी है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है। उसके बाद फ़ी की बात करूँ तो आपको अगेन फिर से फ़ी देनी है। जो आपने प्री में फ़ी दी थी वो आपकी फ़ी जो है वो इनफ नहीं है, आपको नए सिरे से फ़ी देनी है। जनरल कैटेगरीज के लिए अगेन हज़ार रुपया है, रिजर्व वालों के लिए पाँच सौ है एंड फिजिकली हैंडीकैप्स जो हैं उनके लिए फ़ी जो है वो माफ़ है, ओके। Then अगर आप देखोगे तो स्कीम ऑफ एग्ज़ाम, अब आपका दो स्टेजेस रह गई हैं, प्री आप क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपका मेंस रह गया एंड इंटरव्यू इसके बाद होगा, जो भी बच्चे जो हैं इसको क्वालिफाई करेंगे। एंड यहाँ पर स्कीम जो है बताई गई है, मैंने आपसे पहले भी डिस्कस की है, आपके मेंस में लगभग आठ पेपर होंगे जिसमें से एक क्वालिफाइंग रहता है और सात जो हैं वो कंपलसरी रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर से आपको अपना ऑप्शन वगैरह भी देख लीजिएगा, ठीक है। ओके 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 नीचे अगर आप आओगे तो पर्सनैलिटी टेस्ट के आपको बताया गया है आप ढाई सौ मार्क्स हैं। चलिए ये बात की बात है, जब मेंस हो जाएगा उसके बाद हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे, अब इसको डिस्कस करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और जो पुलिस सर्विसेज में जाना चाहते हैं, J K P S C sorry J K J K P S K P S में जाना चाहते हैं तो उनके जो हैं फिजिकल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो ऐसे होने चाहिए। बस इतना ही है। इसके बाद तो इतना ही है। आप देखिए स्ट्रेटजी आपकी क्या रहनी चाहिए JKPSC AR के एग्ज़ाम तक, जैसा कि मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में कम्युनिकेट किया था कि अभी आप ऑप्शनल जो है उसको रहने दीजिए, ऑप्शनल को बिल्कुल मत पढ़िए। अगर आप JKPSC AR के लिए भी पढ़ रहे हैं, एआर के पेपर तक आप सिर्फ जो है जीएस पर फोकस कीजिए, लेकिन आपको जीएस के जो चार पांच पोर्शन है उनको इस तरह से पढ़ना है एआर के लिए कि आपको वापस मेन्स के लिए जीएस पढ़ने की ज़रूरत ना रहे। उसके बाद जब आपका एआर का पेपर ख़त्म हो जाएगा तो दिसंबर के जो दिन बच रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, उसमें आप जीएस का जो कवरिंग बाकी पोर्शन रहता है वो कीजिए। और आज मैं आपसे दो चीज़ें ज़रूर कहूँगा कि एक तो आपको मेन फोकस जो दिसंबर के बचे हुए महीनों में रख, रखना है वो है जीएस का फोर्थ पेपर आपका एथिक्स एंड इंटीग्रिटी का, ठीक है, क्योंकि एक पूरा फुल पेपर है, ढाई सौ नंबर का है। बाकी अगर आप G S one, G S two, G S three देखोगे उसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो कंपाइल्ड हैं, जैसे आपको पॉलिटी होगी, हिस्ट्री होगी, जियोग्राफी, ये एक ही सेक्शन में आ जाएगी, या आपकी दूसरी इकोनॉमिक्स, एनवायरनमेंट, इन तीन चार सेक्शनें मिलकर एक पेपर को बनाती हैं। लेकिन जो आपको फोर्थ पेपर है एथिक्स एंड इंटीग्रिटी का, ये एक सिंगल पेपर है जो कि ढाई सौ नंबर का रहता है। तो प्लीज़ आपको दिसंबर के जो बचे दिन हैं उसमें से कोशिश कीजिएगा आपको एक हफ्ते, एक हफ्ता कम से कम आप एथिक्स एंड इंटीग्रिटी को दें, क्योंकि ये पेपर आपका सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पेपर जो है माना जाता है। जितने भी चार जीएस के पेपर होते हैं उसमें से सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पेपर अगर कोई माना जाता है तो वो आपका एथिक्स एंड इंटीग्रिटी का माना जाता है। लेकिन अगर आपने उसको अच्छे से पढ़ा होगा, बिना पढ़े जाएंगे तो कुछ भी नहीं होगा, बिना पढ़े तो आपको ऐसे में से भी मार्क्स नहीं मिलेंगे। पढ़कर जाना है और एथिक्स का पेपर आपको बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा। बाकी जैसा कि मैंने कहा एआर के लिए आप history, polity, economics, environment, geography ये सारा कुछ आप पढ़ लोगे, ये अब आंसर कर सकते हैं। लेकिन एथिक्स एंड इंटीग्रिटी अगर आपने नहीं पढ़ रखा होगा, क्योंकि ये JKSSB के पेपर में या जी कहीं पे भी आपको आता नहीं है, ये आपको नए तरीके से ही पढ़ना है, बिल्कुल नया सब्जेक्ट आपके लिए है, तो इसको प्लीज़ काफ़ी ज़्यादा फोकस कीजिएगा दिसंबर के एग्ज़ाम में। बाकी जीएस का पोर्शन में अगर फोकस ना भी कर पाएँ तो मत कीजिए, पर इसको ज़रूर जो है एक तरीके से जो बचे हुए दिसंबर के दिन हैं उनमें ज़रूर एथिक्स एंड इंटीग्रिटी पर फोकस कीजिएगा। बाकी न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, उसमें आपका एस सी एंड जीएस के बाकी पेपर जो रहेंगे वो भी काफ़ी ज़्यादा कवर हो जाएंगे। एस सी के लिए एक बुक आती है, S A one hundred one, one fifty one essay करके एक बुक आती है, तो वहाँ पर आप एसे जो है वहाँ से भी कुछ सोशल टॉपिक्स पर या जो करंट अफेयर के टॉपिक रहे हैं उसमें से टॉपिक्स जो हैं वहाँ पर ऐसे पढ़ सकते हैं। बाकी आपका जो जैन का महीना रहेगा, जैन के महीने में आपको ऑप्शनल अपना जो है बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से तैयार करना है। तो ऑप्शनल I hope आप लोगों ने सिलेक्ट कर लिया होगा, जो भी फ्रेशर्स हैं उन्होंने भी ऑप्शनल सिलेक्ट कर लिया होगा। ऑप्शनल कैसे सिलेक्ट करना है इस पर भी मैंने वीडियो बना रखी है, तो लिंक मैं उसका डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो को देखिए अगर जिन्होंने नहीं देखा है तो। उस वीडियो में मैंने बताया आपको ऑप्शनल कैसे लेना है, कोई जल्दबाजी में अपना ऑप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उस वीडियो को डाले हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, तो मुझे उम्मीद है कि अभी तक जो है बच्चों ने अपना ऑप्शन सिलेक्ट करके स्टार्ट कर दिया होगा। लेकिन जनवरी का महीना आपको पूरा जो है वो ऑप्शनल को देना है, जिसका भी ऑप्शनल जो है वीक है, अदरवाइज़ जो बीस दिन में भी अपना ऑप्शनल कवर कर सकता है तो बहुत अच्छी बात है, आपको बचे हुए दस दिन जो है वो और कहीं पर काम आ जाएंगे। तो जैन को आपको पूरा जो है ऑप्शनल देना है। दिसंबर में आपको एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एसे पर वक्त देना है जो आपके एआर के बाद के बचे दिन होंगे। और एआर से पहले पहले आपको जीएस का जो बाकी पोर्शन है GS one two and three उसको बिल्कुल रट्टे पे कर लेना है ताकि आपको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। फिर आपके जो फैब के जो दिन बचेंगे आपके पास तेरह दिन ये वाले या थोड़े एक्सटेंड भी हो जाए तो जो पंद्रह बीस दिन आप फैब के बच रहे हैं तो उसमें आपको फिर से रिवीजन करनी है, क्योंकि आपको एग्ज़ाम के बीच में रिवीजन का टाइम बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी आपकी रहनी चाहिए आज के बाद आगे से। बाकी जो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का भी अटैम्प्ट ले रहे हैं उनको थोड़ा ज़रूर डिफ़िकल्टी भी आएगी और उनको मैनेज करने में थोड़ी शायद प्रॉब्लम आएगी, लेकिन आपको फिर अपने हिसाब से मैनेज करना पड़ेगा। जो भी एग्ज़ाम ज़्यादा प्रेफरेबल है आप, मैं यही कहूँगा कि उसकी तरफ जाइए। ज़्यादा एग्ज़ाम्स को अगर आप दो महीने के अंदर दो या तीन एग्ज़ाम्स को टारगेट करेंगे तो शायद थोड़ा मुश्किल रह सकता है आपके लिए, ठीक है। तो बाकी अपनी विल पर जाइए, अपने भरोसे पर जाइए। आपको जिस फील्ड में लग रहा है कि मैं कर सकता हूँ, जो फील्ड मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी फील्ड को चूज़ कीजिए, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, बन रहेगा हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए EDWARD's WING।